14 cm भुजा के एक घं से बड़े से बड़ा शंकू काटा जाता है शंकू का आयतन ग्यात कीजे यहां हम चितर से समझते हैं एक घं है जिसकी प्रतेक भुजा 14 cm है और उसमें से हमने बड़े से बड़ा एक शंकू काटा है तो इस प्रकार से यदि हम काटते हैं तो जो शंकू का आधार है वो कितना होगा आधार की त्रिज्जा होगी 14 बटे 2 क्योंकि व्यास कितना हो सकता है बड़े से बड़े शंकू का व्यास हो सकता है 14 सेंटीमीटर त्रिज्जा होगी 7 सेंटीमीटर के बराबर और बड़े से बड़े जो शंकू की उचाई होगी H वो होगी 14 cm के बराबर तो यहां हम देखते हैं कि 14 cm वाले घन में से बड़े से बड़े शंकू के आधार की तरिज्या आर 14 वटे 2 cm अर्था 7 cm के बराबर है जैसा कि चितर से इस पश्ट है जो आधार होगा वो बड़े से बड़े शंकू का आधार इस परकार से होगा कि उसका व्यास 14 cm है तो तरिज्या होगी 14 वटे 2 cm अर्था 7 cm और बड़े से बड़े शंकू की उंचाई कितनी होगी उंचाई होगी 14 cm के बराबर इस परकार से शंकू जो बड़े से बड़ा होगा उसकी उंचाई h 14 cm के बराबर है तो हमको r ग्यात हो गया r है 7 cm शंकू की उंचाई h ग्यात हो गई यह है 14 cm तो शंकू का आयतन हम जानते हैं आयतन होता है 1 बटा 3 πr²h πr²h गुणा 1 बटा 3 यह मान शंकू के आयतन को दर्शाता है तो r हमें ग्यात है πr²h हम जानते हैं 22 बटा 7 होता है h हमें ग्यात है 14 मान कितना हो जाएगा आयतन हो गया 1 बटा 3 गुणा 22 बटा 7 गुणा 7 का स्क्वायर गुणा 14 कल्कूलेट करते हैं तो कल्कूलेशन से यह मान आता है 718.67 घन सेंटीमीटर तो शंकू का आयतन जो बड़े से बड़े शंकू का आयतन होगा वो होगा 718.67 घन सेंटीमीटर शंकू के आधार की त्रिज्या और उंचाई क्रमशे 7 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर है शंकू की त्रिची उंचाई, वक्र प्रष्ट का शेतरफल, संपून प्रष्टिय शेतरफल और आयतन ज्याद कीजे यहाँ शंकू से सम्बंदित हम सूत्रों को देखते हैं तो यदी एक शंकू इस प्रकार से है कि उसके आधार की त्रिज्या आर है उंचाई ह है, तिरची उंचाई एल है तो प्रष्टिय शेतरफल होता है πाई आर एल संपून प्रिष्ट का शेतरफल πाई आर ब्रेकिट में आर प्लस एल होता है आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वाइर एच एल एच और आर में संबंद होता है एल बराबर अंडर रूट एच स्क्वाइर प्लस आर स्क्वाइर इन सूत्रों का प्रियोग हम यहां इस प्रिशन को हल करने में करेंगे तो यहां हमें प्रिशन में क्या दे रखा है शंकू के आधार की त्रिज्जा पराबर है 7 सेंटीमीटर प्रिशना अनुसार जो शंकू में शंकू के आधार की त्रिज्जा है R वो 7 cm हमें ग्यात है और उचाई हमें दे रखी है 24 cm तो H कमान कितना हो गया 24 cm शंकू की उचाई 24 cm है तो हम L अर्थात तिर्ची उचाई ग्यात कर सकते हैं हमने देखा सूतर क्या है हमारा L बराबर अंडर रूट H स्क्वाईर प्लस R स्क्वाईर तो शंकू की तिर्ची उचाई सूतर है हमारा L बराबर अंडर रूट H स्क्वाईर प्लस R स्क्वाईर H और R के मान यदि हम H का मान 24 cm और R का मान 7 cm रख दें तो L का मान कितना हो जाएगा अंडर रूट 24 का स्क्वाईर प्लस 7 का स्क्वाईर कैलकूलेट करते हैं तो ये मान कितना हो जाएगा अंडर रूट 576 प्लस 49 अर्थाथ अंडर रूट 625 तो L का मान हो गया 25 cm हमने तिर्ची उचाई ग्याद कर ली तिर्यक उचाई ग्याद कर ली L का मान है 25 cm अब हम शंकू का प्रष्टिय शित्रफल ग्याद करते हैं वक्र प्रष्टिय शित्रफल ग्याद करते हैं तो हम जानते हैं कि शंकू का वक्र प्रष्टिय शित्रफल का सूतर है पाई आर एल पाई 22 बटा 7 आर हमें प्रशन में कितना दिया है प्रशन में आर हमें ग्यात है 7 cm है एल हम ग्यात कर चुके हैं तिरची उचाई 25 cm है मानों को रख दिया तो वक्र प्रश्टिये शेतरफल हो गया 22 बटा 7 गुणा 7 गुणा 25 कैलकुलेट करते हैं यह मानाता है 550 वर्ग सेंटीमीटर तो शंकू का वक्र प्रश्टिये शेतरफल 550 वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है अब प्रशन का अगला हिस्सा देखते हैं हमें संपून प्रश्टिये शेतरफल ग्यात करना है संपून प्रश्टिये शेतरफल शंकू का होता है πाई आर ब्रेकेट में आर प्लस एल पाई 22 बटा 7 आर हमारा क्या है शंकू के आदाहर की तरिज्जा जो हमें क्या दिये 7 सेंटीमीटर एल हमने निकाल लिया है एल हमारा है 25 सेंटीमीटर इनमानों को रखते हैं तो रखने से हम क्या प्राप्त करेंगे संपून प्रिष्ठी ये शेतरफल हो गया 22 बटा 7 गुणा 7 गुणा ब्रेकट में है 7 प्लस 25 केलकुलेट करने से 7 कैंसिल हो जाएगा अर्थात मान हो गया 22 गुणा 7 प्लस 25 अर्थात 32 मान होता है 22 गुणा 32 संपून प्रिष्टिय शित्रफल 704 वर्ग सेंटीमीटर है अब हमें अगला हसा क्या है प्रिष्ण का हमें शंकू का आयतन ग्याद करना है तो आयतन का सूत्र क्या है शंकू का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वाइर एच एक बटा तीन पाई आर स्क्वाइर एच R हमारा कितना है? R हमारा प्रशन में ग्यात है 7 cm है H हमारा कितना है? शंकू की उचाई 24 cm P हम जानते हैं 22 बटा 7 होता है मानों को रख दिया तो शंकू का आयतन हो गया 1 बटा 3 गुणा 22 बटा 7 गुणा 7 का स्क्वायर गुणा 25 calculate करने से ये मान आता है 1232 घन सेंटिमीटर तो शंकू का आयतन 1232 घन सेंटिमीटर है